क Drum municipal विख्षम करें टोसे तो मैं यह आपलोड नहीं होपाय यह पता क्यों मुझे खुदम कुर नहीं पता ठेक हैं लेकिन ये वीडियो कल में बनाता तो फर्स्ट यूोट्यूच कंटेंट उता फ़स्ट व्फाउं यूट्यूच्व नाम तो सुना होगा नहीं सुना मैं बताता हूं नाम पर लिखा गिया है नीव शेलेव और ओमनी तो उन लोगों ने इसको बनाया था स्पाइवेर को और ये जी स्पाइवेर दोस्तों वह एक ऐसा स्पाइवेर सरकार के लिए बनाया गिया है ता कि अगर उन्हें कोई जासु से घंडियों कहीं पर तो कर सकें और इस 2019 में 2017 में बहुत सारे स्पाइव कर चुका है ये सौट्वेर और इस पर बहुत इल्जाम भी लगे हैं कि इसने गलत जगा पर भी इसका इसका इस्तिमाल किया है वालब पाकिस्तान में और इदर इंड अधिया में मैक्सीको में बहुत साइक अट्रीज में हमाँ के पत्रकाव रूपे सुप्रीम कोट इंडिया के जच पर ऐसे सरकारी काउमों में इनका स्पाइव किया गया जो कि नहीं करना था इस बार कि उसम्द्राइब लगें पर इस पाइवेर पर इस पाइवेर जो है लोग लिए इस पाइल करना ही तो इस्तिमाल करता है लेकि क्योंकि गजलत काओ हम स्वावीर होता है मैं आपको बताता हूं वेगि तीन तरह के वेर होते हैं Software, Malware, Spyware Software वो होता है आपके computer को, mobile को, laptop को, devices को चलाता है गाड़ी के अंदर ख्रीन है UI होती है अब आपके touch screen है गाड़ी के अंदर वो software होता है UI होती है और यह होता है malware मतलब कोई आपके mobile bug आजाता है अब है कोई आपके mobile वाइरस को जाता है तो वो होता है malware और कोई malware आपको खुल जा आपको पता ना चले आपको mobile hack हो जा आपको पता ना चले वो आपको वाई ने क्या-क्या हो रहा है आप कहां जा रहे हो आपका camera mic की सबको जो permission require कर ले आपको मोई बन भी पड़ा होगा तो से केमरा और माइक केंदर सब को सुना ही देगा और दीखते रहेगा तो वह होता है spyware और दोस्तों इंट्रेस्टिंग बाद ही है कि वह android और ios दोनों को अपने चापेट बे ले सकता है तो जो android वाले हैं उनको भी खुशी होगी कि ios भी अब बचा नहीं है किसी spyware से अब ios वाले जो डेडल आप खर्च करते से सिर्फ अपनी security को जैसे कोई fire नहीं है भाई अब से malware से आप बच सकते है spyware से नहीं बच सकते आप एपल के security उसमें कुछ नहीं कर सकती जो एप पे लोग गूगर हैं यह ऐसी companies को पैसे देती है Microsoft जैसी कंपनिया के आप कोई malware हमाई software में या फिर जो बीटा वर्जन आते हैं टेस्टर्स को डेवलपर्स को चूज करती हो तो बता देते हैं उन्हें Microsoft Google को कि इसके अंदर यह problem है यह malware है आप इसे ठीक कर दो लेकिन वह spyware वाली company उन्हें नहीं बताती है जो सिर्कार को बताती है कि और जो मेक्सिको की सरकार है उसने भी अपने पत्रकार पर इस अपर गलत इस्तेमाल करा है और वह सब तो खेर आलग बाते हैं लेकिन spyware काम कैसे करता है वह मैं आपको बता देता हूं दोस्तों जो spyware है उसको कोई malware होता है वाइरस होता है या तो कोई app आपके बास link आएगी app download करें कुछ ही तो download हो जाता है लेकि spyware को इस्टॉल करना काफी असान यह प्रेशन करें देख लिए प्रेशन के लिए और सरकार के लिए दिन जिन जिन लिए spyware का वह है गुज्ट्रोल तो ऐसे आप spyware मुबाईल करना को गुछ सकता है कि कोई पर वाट्सव पर मिस्कॉल आईगी आपके मुवाइल करना कुछी होगा या फिर एक कोई लिंक आएगी कि आपके इंटरनेट इतना मिल जाएगा कोई इतना यह हो जाएगा यह ओफर चलना है यह लिंक दवाएगे तो वह सब या आप कोई वीडियो देख रहे हैं या फिर आप कोई एप इस्नेमाल कर रहे हैं या फिर कोई वेफसाइट चला रहे हैं गूगल पे उस पर आएगा यह डाउनलोड करें यह लिंक दवाएं इस काम को लिए यह करें तो बिल्कुल नहीं करना आपको तो उससे हो जितना Android को नुकसान पचाएगा वो तो नहीं iOS को और हो सकता है iOS को ज्यादा पचाएगा यह जितनी बड़े लोग है वो iOS को ही यूज करते हैं जितने भी बत्रकार हैं आपके चलिब्रिटीज हैं बिजनसमेन हैं आपके पॉलिटीशन से सब Apple के फून यूज करते हैं ज्य अगर आपको मॉइल में घुच जाए तो इसका आप सब्सक्राइब करते हैं दोस्तों बहत्रीन तरीका है कि आप अपने पैटो सिम निकाल दो मॉइल के अंदर दो मॉइल को स्विच आफ कर दो और आप मॉइल को उसको यूज करो और तब उसका कंट्रोल खुफ हो आप कुछ नहीं कर सकते और सिम भी आपको तोड़ना बढ़ेगा को को आपको वाट्सेप पर यह वाट्सेप पर को लिशन यह क्या को सिम था आपको सिम कार्ण मॉबाइल दोनों तोड़ने बढ़ेंगा वह बहुत बुरी तरीकर डेमेज करने पड़ेंगा को मैं कि एक उ जासूती एजनसी के लिए जिनको ऐसा नहीं कि किसी को भी स्पाइवयर साइसे मिल दिया का मैं जाओ में लाइसेंस करो एक दो लाग एक करोड़ों पर दूँ और मुझे मिल दिया कर नहीं सिर्फ सरकार को और एजनसी को मिलेगा वह बहुत पेपर दिखाने के बाद और ज जोस्तों यह बहुत आप बचके रहिए अगर मानिये किसी अनुन नंबर से आपको कॉल आती है उस पर कोई फोटो वाटो जिमन नहीं आप उस नंबर को टू कॉलर पर डाले के देखिए भाई तो और चेक करिए कुछ आपको गडबड़ लगती है तो भाईया से तरी बता किया वाट सैप है किसी मुझे कॉल करी अब पैया तो में करूंगा इसका सिम निकालूंगा तोड़ूंगा मुवाईल तोड़ दूगा अगर मुजे अस नंबर में कज़गड़ी लग रही है और फिर मैं दूसरे मुवाईल से जितने कॉंटेक्स में में मेरे में वाट से वाले उनको एक message डालूंगा या तो call करूंगा कि भईया आप अब इस नंबर से मेरा अपने हो ऐसे मेरा नमर डिलीट कर दो बिल्कुल डिलीट कर दो सारे गुरूप एग्रेट कर दो वाट्षप के तो आफिर आपको नया नमबर लेना बड़ा को सिम कार्ट जरूरी से फोन होता है, software होता है, hardware भी होता है लेकिन hardware वह चीज होती है जाए आपके CPUs है GPUs है यह सब hardware के अंदर आते हैं और hardware वह भी आता है आप घर में काम होता है न तो उसमें भी hardware का कुछ लखड़ी वखड़ी है मुझे इती चान कहीं नहींगे मैं सिर्फ Tech Creator हूं तो दोस्तों यह थ थैंक यह वर वाचिंग